हेलो दोस्तों, मिर्च मसाला में फिर से एक बार स्वागत है और आज हम बनाने जा रहे हैं मटर की दाल, चूँकि विंटर सीजन है और मटर अभी अवेलेबल है। तो आइए हम शुरू करते हैं ये मटर की दाल हम कैसे बनाएँगे। हमें लगेगा दो बड़े कटोरी मटर के दाने, साथ में हमने लिया दो मीडियम साइज़ के प्याज, टमाटर हमने लिया है एक बड़ा साइज़ का, दो मीडियम साइज़ के आलू जिसे हमने एक इंच के टुकड़ों में काटा है। साथ में हमने लिएगा एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, जीरा हमने लिया है एक चम्मच और हमने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हमने लिया है जीरा पाउडर और इसमें हम मिलाएँगे हल्दी और लाल मिर्च। लाल मिर्च हमने लिया है स्वाद अनुसार और छोटी चम्मच हल्दी और इसे मिल, मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छे से मिलाकर एक पेस्ट बना लेंगे। तो ये हमारे मसालों का पेस्ट तैयार है, इसे हम साइड करते हैं। तो आइए आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। पहले हम मटर को करीब 10 मिनट के लिए या थोड़ा सॉफ्ट होने तक इसे बॉईल कर लेंगे और जब ये अच्छे से बॉईल हो जाएगा तो इसका पानी को हम ड्रेन कर लेंगे। ये देखिए हमारा मटर बॉईल हो चुका है, ये अभी सॉफ्ट है। तो हम इसे एक कटोरी से हम इसे मैश करेंगे। आपको ये प्रोसेस कटोरी या हाथों से मैश करके करना है, इसे मिक्सी ग्राइंडर में एकदम ना पीसिए, नहीं तो ये पूरा अच्छे से पिसकर पेस्ट बन जाएगा जो हमें इस दाल के लिए नहीं चाहिए। तो ये देखिए हमने इसे हाथों और कटोरियों के हेल्प से मैच मैश कर लिया है और ये अब ऐसा दिखेगा। तो आइए अब हम आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। हम लेंगे एक कढ़ाई और एक कढ़ाई में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप जो भी तेल यूज़ करते हैं आप वो डालिए, सरसों का तेल से स्वाद ज़्यादा अच्छा आएगा। और ये जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें आलू डालकर इसे फ्राई करेंगे। हम इसे ढक ढक कर पकाएँगे ताकि हमारा आलू जल्दी से पक जाए और रेडिश हो जाए। अब ये हो चुका है तो हम इसे एक अलग बाउल में निकाल के साइड कर देते हैं। बाकी बचे हुए तेल में हम डालेंगे जीरा और चाहे तो थोड़ा सा हींग और इसमें हम डाल के फ्राई करेंगे प्याज को। हम इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं ताकि प्याज हमारा जल्दी से पक जाए और अच्छे से थोड़ा सा गल जाए, जो हमें मसाले के लिए लगेगा। तो ये देखिए प्याज हमारा अब एकदम रेडी है, एकदम सही स्टेज पर है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसे अच्छे से हम दो मिनट तक मिला देते हैं। और इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं मसाले, जीरा, धनिया, हल्दी और मिर्च का जो पेस्ट हमने रेडी किया था वो हमने इसमें डाल दिया। और डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला देते हैं। करीब दो मिनट के लिए इसे भी कम आंच पर पका लेते हैं। दो मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसमें डाल देते हैं टमाटर और इसे हम तब तक पकाएँगे जब तक हमारा मसाला एकदम अच्छे से फ्राई ना हो जाए, टमाटर गल ना जाए, किनारे से तेल ना छोड़ने लगे। तो ये देखिए मसाला अच्छे से अब रेडी है, इसने किनारे से भी तेल छोड़ दिया है, ये अच्छे से भुना चुका है। तो अब इस स्टेज में हम इसमें डाल देते हैं मटर और मटर डालने के बाद हम इसे करीब पाँच मिनट के लिए कम आंच पर थोड़ा सा भून लेते हैं।
पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए मटर मसालों से कितने अच्छे से मिल चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं आलू। और अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप इसी स्टेज में और भी नमक डाल सकते हैं। ध्यान रखिएगा, नमक आपने प्याज डालते वक्त भी डाला था। डालकर भी आपको इसे कम आंच पर करीब पाँच मिनट के लिए भून लेना है। फिर हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हमने डाला है एक ग्लास, पर हम उसे एक साथ नहीं डालेंगे। पहले मैंने आधा ग्लास डाला, इसे डाल के अच्छे से मिला लेते हैं और ज़रूरत पड़े तो हम बाकी आधा ग्लास फिर से डाल देंगे और इसकी कंसिस्टेंसी अपने अनुसार एडजस्ट करेंगे। तो दोस्तों लास्ट में हम हम इसमें डाल देते हैं गरम मसाला पाउडर और इसके साथ भी हम डाल देंगे इसमें घी स्वाद अनुसार। तो हमारा मटर की दाल एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसे चपाती के साथ भी खा सकते हैं, चावल के भी साथ खा सकते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, अपना फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। अगर आपको ये पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।